ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपके राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधरमेंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफल 18 जनवरी 2023 बुद्धुवार का दिन है माग माहा के कृष्ण पक्ष की एकाडशी ती थी है इस दिन शट्तिला एकाडशी का महा परवर हेगा तो सबसे पहले आपको और आपके पूरे परिवार को माग माहा के कृष्ण पक्ष की शट्तिला एकाडशी की बहुत बहुत शुपकामनाएं एवं बधाया भगवान स्री लक्ष्मी नारायन का भरपूर आशिरवाद आप सभी के जीवन पर सदेव बना रहे आप सभी सुखी रहें, स्वास्त रहें, व्यास्त रहें और मस्त रहें नरंतर उन्नति तथा प्रगति को प्राप्त करते रहें यदि आप सट्तिला एकाडशी व्रत कथा सरवन करना चाते हैं या फिर एकाडशी के संबंद में अधिक जानकारी प्राप्त करना चाते हैं तो हमारे चैनल पर हमने आपके लिए अन्य वीडियो प्रस्तुत किये हैं, उनको आप जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा, अधुराधा नामक नक्षत्र होगा तथा व्रश्चिक रासी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे, दिशासुल क अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में होंगे, इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा, अगर किसी कारणवस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत जड़ा अवश्यक हो, तो धनिया खाकर के यात्रा आरंब कर सकते हैं, हरा धनिया, सूखा ध आपको संपादित नहीं करना चाहिए हाला कि रहुकाल का निर्णए आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि रहुकाल कई चेत्रों में माना जाता है और कई चेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की मकर राशी में वहीं चंद्रमा ब्रश्चिक राशी में मंगल ग्रह ब्रशब राशी में बुद्ध ग्रह धनु राशी में देव गुरु ब्रहस्पति जोकी मीन राशी में शुक्र ग्रह मकर राशी में शनिदेव कुम्ब राशी में राहु ग्रह मेस राशी में तथा केतु ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार मेश मिथुन सिंग तुला धनु एवं कु करिक्षित्र में एक नई सोगात इनको प्राप्त हो सकती है और जो भी काम इनके द्वारा किया जाएगा उसमें इनको फाइदा ही देखने को मिलेगा तो कुल मिला करके इन पांच राशी वालों का देन सबसे खास साबित होने वाला है अब हम आपको मेज से लेकर के मीन सभी बड़ा राशी वालों का देनिक राशी फल पताने जा रहे हैं आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को अंत तक जरू देखिएगा और देखने के पश्चात अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की इस समय उच तो पूर्ण योजना बनेगी धनलाब होगा नया काम आपका शुरू हो सकता है और उपाई के रूप में किसी भी मंदिर में जा करके यदि आप चावल का दान करेंगे तो आपका देन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग नय वाहन के खरिदने संबंदित योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया है तो पैसा वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान हो जाएगा विध्यार्तियों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशक्ता है मित्रों के साथ घुमने पिरने त किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिन्दगी से हट करके दिन चरिया में कुछ न उपाई के रूप में भूजन में हरी सबजी का उपयोग करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका ओरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्वपूर्ण तथा उच्पद आसीन व्य प्रवात हो सकती है तथा धनलाब के उत्तम आउसर आपको मिल सकते हैं उपाई के रूप में दूध का डान यदि आप मंदिर में करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की घर के संबंदिक कोई कार्य योजना आपकी तयार होगी नया घर आप खरीज सकते हैं या नई प्रापर्टी आप खरीदने के बारे में वेचार विमर्श करेंगे धार्मी कार्यों में आपकी विशेश रुची रहेगी परिवार के साथ अधिक्तम स करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की कोट कचेरी के मामलों में आपको फाइडा होगा और मांसिक तनाओं से आपको मुक्ति मिलेगी रिष्टे और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुलाराशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतरात्मा की जाही बनी रहेगी और उपाई के रूप में किसी भी ब्राम्भन को या साधू संत को गुड़ और तिल का डान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं रुज़ान रहेगा तथर समाज में लोग आपको पसंद करेंगे आपका रुद्बा बने रहेगा और लक्ष के प्रती आप एकागर चित रहेंगे सफलता आपको वश्यी प्राप्त होगी नया वाहन नई वस्तु खरिदने के विशय में आप विचार विमर्श कर सकते हैं उपाई के रूप में नहाते समय अपने नहाने के पानी में तीर्थ जल गंगा जल या कोई भी तीर्थ का जल डाल करके इस्तनान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की इस समय शारीरिक और मानसिक सुकून पाने के लिए धार्मिक और अध्यात्मिक कारियों में आपका रुजान रहेगा इस्ताई संपत्ती भूमी भवन वाहन की खरीद फरोक्त की कोई योजना चल रही है तो उसमें गंबीरता पुर्वक विचार करें इस समय परिस्तियां आपके पक्ष में हैं किसी भी प्रकार का कोई यदि कागजी कारवाही आप करते हैं तो उसको ध्यान से पढ़कर के ही आ आपको हस्ताक्षर करना चाहिए उपाई के रूप में घर से निकलते समय कोई भी मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी जर्वत मन मित्र की सहायता आपको करनी पड़ेगी और ऐसा करके आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी और अध्यन रत भच्चों को अपनी महनत के मरोवांचित परिडाम हासिल होगे जिसे उनका होसला और आत्मेश्व और अधिक बढ़ने वाला है उपाई के रूप में यदि आप शंकर भगवान के मंदिर में काले तिल और गुड का दान करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम नई जिम्मेदारी मिलने का योग है पदो नती भी आपको प्राप्त हो सकती है आपको स्वभाव में सोमेतावा आदर्श बना करके रखना बहुत आवश्यक होगा उपाई के रूप में किसी भी ब्राम्भन को यदि आप चावल और दाल याने खिचडी का दान करेंगे त अपनी रुची पूर्ण कारियों में आप समय व्यतीत करेंगे इससे आपको खुशिया प्राप्त होगी पारिवारिक माहुल सकरात्मक रहेगा ससुराल पक्ष से कोई खुशी भरा समाचार आपको प्राप्त होने वाला है उपाई के रूप में यदि आप हल्दी का टीका लगा करके घर से निकलेंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी भल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाल रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा लाइक करिएगा कमिन करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यकर लिजे आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी करश्ण साधर धन्यवाद